भाईजों बहनों, आज अगर हर आकलन, हर सर्वे एंडिये की जीत का दावा कर रहा है, तो उसके पीछे ठोस और मजबूत कारण है। आज एंडिये की फिर से सरकार वो हमारी माताए बहने बना रही हैं, जिनको हमारी सरकार ने, नितिश बाबू की सरकार ने सुविदाओं से जोड़ा है, अवसरों से जोड़ा है। वो बेटियां जो आज बिना किसी डर से पढ़ाई कर रही है, अपने सपनों को पूरा कर रही हैं, वो बेटियां आज एंडिये में बढ़ चड़ करके साथ दे रही है। वो जिवी का दीदियां जो आज आत्म दिरभर परिवार और आत्म दिरभर बिहार की प्रेणा बन रही हैं, वो एंडिये को ताकत दे रही है। गर गर स्कूल स्कूल बने सोचानायों ने जिन बेहनों बेटियों को गरीमा दी, अंदेरे के इंतजार से मुक्ती दी, वो मारी बेहने एंडिये की सरकार दुबारा बना रही है। जिन बेहनों को पीने के पानी के संगर से मुक्ती मिली, वो एंडिये के पक्ष में बोट डालने के लिए उत्साहित है। जीवन भर दुवे में उलती उन बेहनों का वोट अब दुवे से मुक्ती मिली है। उनका वोट एंडिये के लिए जिनके घर में उजवला का सिलंडर पहुँच चुका है। साथियों, बिहार के बेटे बेटियां, जिनने आज मुद्रा लोन मिल रहा है, बैंकों ने जिनके लिए दरवाजे खोल दिये हैं, जिने आई आई टी, आएम, एम्स मिल रहा है, वो आज अपने उजवल भविश के लिए एंडिये पर भरोसा कर रहे हैं। बिहार का मद्यमवर्ग, जिसकी इज अब लिविंग बड़ी है, नए हाइवे, नए रेल रूट बनने से, जिसकी सहुलियत बड़ी है, जिसके गड़ की इमाई, इमाई कम हुई है, जिसे शान्ती का माहोल मिला है, वो आज बड़ चड़ करके एंडिये का जंडा ले करके दौड रहे हैं। साथियों, जिसको आज अपना पक का गर मिल रहा है, आईश्मान भारत योजना से मुप्त इलाज मिल रहा है, दिवाली और चठ्ठी मैया की पूजा तक, जिनको मुप्त राशन मिल रहा है, वो कभी जरूरी सुविदाओं के लिए भटकने पर मजबूर थे, आज जिनके पास सरकार खुद पहुत रही है, बिहार का ऐसा एक एक परिवार, हर कोई परिवार, आज एंडिये की जीत का आधार मना है। साथ यो, एंडिये सरकार ने आज समाज के उस भर्ग के सपनों को, उसकी आकांख्षाओं को नई उडान दी हैं, जो कभी बंचित था, जो दसकों से मुलबूत सुविदाओं का इंतजार कर रहा था, क्या गरीब से गरीब भी कभी सोच सकता था, कि उसके पास मोबाइल फोन पहुचेगा, बैंक में खाता होगा, बैंक से कभी उसको लोन मिलेगा, क्या किसान कभी सोच सकता था, कि उसके खाते में, बैंक खाते में भी, कभी नियम वित्रुप से सरकार पैसे जमा करेगी, किसान हो, खेत मजदूर हो, स्रमीक हो, छोटा दुकांदार हो, इन समने, क्या कभी सोचा था, कि उनको साट वर्ष की आयू के बाद, पैंशन की सुविदा मिलेगी, वो बुड़ा पा सम्मान के पुर्वक जी पाएगा, ये सब कुछ, आज हो चुका है, और NDA सरकार ने, ये कर कर के दिखाया है,